हेलो एवरीवन, आज की क्लास के अंदर हमारा जो टॉपिक है वो क्या है, Windows Server 2016। तो कंपनी के अंदर हमारे पास क्या यूज़ होता है, एक सर्वर यूज़ होता है। तो देखो एक्चुअली सर्वर का काम क्या होता है, सर्वर का काम क्या होता है, सर्वर क्या करता है, सारे के सारे जो हमारे पास क्या होते हैं कंप्यूटर्स होते हैं, उन पे क्या होता है हमारा डेटा होता है। तो सारा डेटा किसके पास जाता है, हमारा सर्वर के पास जाता है। ओके, और सर्वर क्या करता है, इन सारे सिस्टम को क्या करता है, कंप्यूटर्स को मैनेज करता है। इनको क्या देता है, पॉलिसी देता है, राइट्स देता है कि आपको ये करना है, ये करना है। तो ये सर्वर क्या करता है, एक सर्विसेज हमें क्या करता है, प्रोवाइड करता है। अगर जैसे हम लोग क्या करते हैं कि एक क्लाउड पर अपना डेटा स्टोर करते हैं, जैसे मेरे पास एक फाइल है, मेरी फाइल कहीं ना कहीं जा रही है, हम लोग बोलते हैं कि मेरा जो डेटा है वो कहाँ पर, क्लाउड पर, तो क्लाउड कहीं ना कहीं तो कुछ ना कुछ तो होगा। तो मेरी जो फाइल है वो कहाँ पर गई, एक सर्वर पर जा चुकी है। हम लोग क्या करते हैं, एक जीमेल अकाउंट बनाते हैं। क्या बनाते हैं हम अपना, एक जीमेल अकाउंट बनाते हैं। तो जीमेल अकाउंट जब बनाते हैं तो वो कहीं ना कहीं तो आपका स्टोर तो हो रहा होगा, वो सारा डेटा, वो सारा डेटा आपका किस पर स्टोर होता है, एक सर्वर पर। ओके, तो कंपनी के अंदर आज के टाइम में कौन सा सर्वर यूज हो रहा था, 2012। तो कंपनी क्या कर रही है, अपडेट कर रही है अपने आप को, वो किस, कौन सा सर्वर यूज करेंगे अब, 2016। तो कंपनी अपने सर्वर को क्या कर रही है, अपडेट कर रही है किसमें, 2016 के अंदर। मैं आप सभी को एक और चीज़ में बताना मैं चाहूँगा, यहाँ पर एक सर्वर आ चुका है 2019। ओके, 2016 के बाद हमारे पास कौन सा सर्वर आ चुका है, 2019। बट ये जो हमारी जो क्लास रहेगी, किसकी क्लास रहेगी, 2016 की क्लास रहेगी। ओके, तो हम लोगों को ये पता होना चाहिए 2016 सर्वर किस टाइम लॉन्च हुआ था। 18 दिसंबर 2015 के अंदर हमारे पास कौन सा सर्वर लॉन्च हुआ था, Windows server 2016। ओके, then इसके अंदर क्या क्या हुआ है, इसके अंदर नए नए फीचर्स इसके अंदर ऐड हो चुके हैं जो पुराने वाले सर्वर के अंदर नहीं थे। जैसे कि 2012 के अंदर इसका जो लाइसेंसिंग चेंज है, तो यहाँ पर क्या हुआ है, हमें पहले लाइसेंस जो लेना पड़ता था वो डोमेन के अकॉर्डिंग लाइसेंस लेना पड़ता था। अब जो लाइसेंस हमारा चल रहा है, कोर लाइसेंस हमारे पास आ चुका है 2016 के अंदर। पहले हमारे को 2012 सर्वर के अंदर नैनो सर्वर नहीं मिलता था, बट ये नैनो सर्वर हमें किसके अंदर मिल रहा है, 2016 सर्वर के अंदर। ओके, then इसके अंदर एक्टिव डायरेक्टरी में चेंज हो चुका है। Then fail over clustering की हम बात कर लेते हैं। एक्चुअली फेल ओवर क्लस्टरिंग होता क्या है, मीन्स हमारे पास एक सर्वर है, एक सर्वर हमारे पास क्या हो गया, फेल हो गया। तो ये सर्वर जैसे फेल हो गया तो मीन्स हमारे पास क्या है, दूसरा सर्वर है, तो यहाँ से बैकअप स्टार्ट हो जाएगा। तो फेल ओवर क्लस्टरिंग में यहाँ पर हमारे को चेंजेस देखने को मिलते हैं। एक हमारे पास क्या था, हाइपर we.
तो मीन्स हाइपर we में के अंदर यहाँ पर क्या हो चुके हैं, कुछ चेंजेस हो चुके हैं। अब ये मैं नहीं कहूँगा कि हाइपर we 2016 में ही है, हाइपर we हमारे पास 2012 में भी हाइपर we है, बट हाइपर we 2012 के अंदर है वो उसके अंदर थोड़ा सा इतना जो इम्प्रूवमेंट नहीं हुआ। तो इम्प्रूवमेंट किसके अंदर क्या गया है 2016 के अंदर। तो जितने भी अपडेटेड हैं वो हमें किसके अंदर मिलेंगे 2016 सर्वर में। Then remote desktop services, then file and storage, then storage replica, then data deduplication के अंदर इंप्रूवमेंट हुआ है। इसके अंदर हमें पावर शेल 5.0 देखने को मिलता है। तो पहले जो power point, sorry power shell आता था, तो पावर शेल हमारे पास क्या है 2016 के अंदर हमें कौन सा पावर शेल मिलता है 5.0। पहले कौन सा पावर शेल आता था 2.0, तो 5.0 हमारे को पावर शेल मिलता है 2016 के अंदर। Then इसके अंदर हमें क्या मिलता है विंडोज नेटवर्किंग के फीचर्स हमारे पास क्या हैं, थोड़े से अपडेट कर दिए गए हैं। इतना सभी को क्लियर हो चुका होगा। अब जैसे कि हमने वहां पर एक टॉपिक देखा था जिसका नेम था क्या, नैनो सर्वर। तो नैनो सर्वर हमारे पास किसके अंदर मिलता है, Windows Server 2016 के अंदर। तो एक्चुअली नैनो सर्वर का काम क्या होता है, तो ये देखो हमारे पास क्या एक छोटी सी ऑर्गेनाइजेशन है या फिर हमारे पास क्या छोटा सा ऑफिस है या फिर छोटी सी एक कंपनी है जिसके अंदर मुझे क्या करना है, एक सर्वर इंस्टॉल करना है। बट मेरे पास क्या नहीं है, इतना हार्डवेयर नहीं है, इतना स्टोरेज नहीं है, इतनी रैम नहीं है, बट मेरे को एक सर्वर की रिक्वायरमेंट है। तो मैं क्या करूं, एक सर्वर आता है जिसका नेम है क्या, नैनो सर्वर। तो नैनो सर्वर एक किसका पार्ट है, 2016 का पार्ट है। Windows Server 2016 का पार्ट है कौन सा, नैनो सर्वर। सबसे छोटा सर्वर है, इसके नेम से ही पता चलता है nano server, very small server. इसको हम लोग कॉन्फ़िगर कर सकते हैं, then इसको रन कर सकते हैं सिर्फ खाली कितने पर, 450 MB, means 450 MB storage पर हम लोग इसको क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। इसके लिए रैम की रिक्वायरमेंट कितनी है, ओनली 32 MB की रैम की रिक्वायरमेंट है नैनो सर्वर के अंदर। नैनो सर्वर को आप VMware पे और फिजिकल सर्वर पे भी आप इंस्टॉल कर सकते हो। मीन्स आप फिजिकली इसको इंस्टॉल करना चाहते हो या फिर VMware पर भी आप इसको यूज कर सकते हो। Then VMware के साथ साथ आप किस पर भी यूज कर सकते हो, अपना एक हाइपर we पर भी यूज कर सकते हो। ओके, then इसके बाद हमारे पास इसके अंदर कुछ फीचर्स मिलते हैं और कौन-कौन से इसके अंदर फीचर्स हमारे पास नहीं मिलते। जैसे कि हमारे पास फेल ओवर क्लस्टरिंग किसके अंदर मिलता है हमें, नैनो सर्वर के अंदर। Fail file server, fail over clustering तो हमें मिलता है, इसके साथ साथ हमें क्या मिलता है एक इसके अंदर फाइल सर्वर, और क्या मिलता है हमें डीएनएस, और हमें क्या मिलता है आईआईएस। आईआईएस एक्चुअली ये है क्या, IIS एक एक्चुअली ये है हमारे पास कि हम लोग क्या यूज़ करना चाहते हैं, वेब की सर्विसेज यूज़ करना चाहते हैं सर्वर पर, ठीक है। तो वेब की सर्विसेज हम लोग यूज़ करना चाहते हैं तो हम लोग यहाँ पर क्या यूज़ करेंगे, IIS। मुझे क्या करना है, रिमोटली एक्सेस करना है, किसको, नैनो सर्वर को। नैनो सर्वर को रिमोटली एक्सेस करने की नीड क्यों है? तो अगर मेरे पास कोई ऐसी कोई ट्रबल शूटिंग करनी है, कोई प्रॉब्लम आ रही है मेरे सामने, तो मैं उसको ट्रबल शूट करना चाहता हूँ, या फिर मेरे से कोई प्रॉब्लम फेस हो रही है तो मैं उस प्रॉब्लम को दूसरे को बताना चाहता हूँ, मेरे पास ये प्रॉब्लम है तो आप मेरी हेल्प कीजिए। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, रिमोटली अपने सर्वर को दूसरे के हैंड ओवर कर दूंगा, जिससे कि मेरी जो प्रॉब्लम वो क्या हो जाएगी सर्वर की सॉल्व, ठीक है। तो हम लोग उसको क्या कर सकते हैं, रिमोटली एक्सेस कर सकते हैं इसको, नैनो सर्वर को। तो इसको आप यूज़ कर सकते हो किसी पर भी, फिजिकल then आप वर्चुअली भी यूज़ कर सकते हो नैनो सर्वर को। तो इस क्लास के अंदर आप सभी को समझ में आया होगा कि नैनो सर्वर एक्चुअली है क्या, देन Windows Server 2016 के अंदर क्या-क्या चेंजेस हो चुके हैं। Okay, so thank you everyone.